आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
वीडियो में टेंथ क्लास के मैथ सब्जेक्ट के chapter number three pair of linear equation in two variables की एक्सरसाइज 3.6 के क्वेश्चन नंबर टू के सेकंड पार्ट को कर रहे हैं। क्या कहता है? Two women and five man can together finish an embroidery work in four days, चार दिन में कंप्लीट कर देते हैं। While three women and six man can finish it in three days, same work को three women and six man can finish it in three days. Find the time taken by one woman alone to finish the work and also that taken by one man alone. दोनों का अलग-अलग निकाल लेना हमने। चलिए हम यही मान लेते हैं सॉल्यूशन में, let time taken by one woman alone हमने x days मान लिया, ठीक है, और time taken by one man alone इसको हमने मान लिया y days. अब समझने की कोशिश कीजिए कि मान लीजिए आपको कोई काम करना है और आप उस काम को टेन डेज में कर रहे हैं या फाइव डेज में कर रहे हैं, मान लीजिए फाइव डेज डेली आप सेम काम कर रहे हैं और आपने उस काम को फाइव डेज में कंप्लीट कर दिया। इसका मतलब आपने उसके कितने पार्ट कर लिए, फाइव, फाइव पार्ट कर लिए, फाइव, फाइव डेज में कर रहे हैं फाइव पार्ट, डेली आप one by five, one by five, one by five, one by one by five आप वर्क कर रहे हैं। डेली जो आप काम कर रहे हैं वो कितना हो गया, one upon five, one upon five, one upon five, इनको सबको ऐड करोगे तो पूरा वन वर्क हो जाएगा, ठीक है। अब अगर हमें टोटल डेज का पता हो, अगर एक कोई दूसरा आदमी उसको टेन डेज में करेगा तो उसका वन डे का जो वर्क होगा वो वन बाई टेन हो जाएगा, इक्वल पार्ट करके। अब अगर कोई एक वोमेन एक्स डेज में कर रही है तो इसका वन डे का वर्क कितना होगा, वन बाई एक्स होगा। क्लियर है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कितनी वोमेन है, थ्री वोमेन है, one women alone X days है। पहले हम इसका वन डे वर्क निकाल लेते हैं। One day work of one women, ये वन बाई एक्स डेज ही होगा, ये क्लियर है। अब मैंने यहाँ से समझा दिया, एक्स डेज ले रही है तो वो वन बाई एक्स हो गया, और one day work of, work of one man that is one upon Y, work है सॉरी ये डेज नहीं है क्योंकि हम वर्क की बात करें, वन अपॉन एक्स और वन अपॉन वाई हो गया।
अब एक वोमेन एक दिन में इतना काम कर रही है, कितनी वोमेन? दो वोमेन कितना काम करेंगे? Two by x. According to question देखिए हमारे पास यहाँ से one woman one by x, two women two by x, one man one by y, five man five by y. ये काम किया वोमेन ने, ये काम किया मैन ने, और ये सारा काम कितना हुआ। अब यहाँ पे मेन बच्चे कंफ्यूज होते हैं। देखिए वो टोटल काम कितने दिन में कर रहे हैं, फोर डेज में कर रहे हैं, वही कंडीशन हो गया, ये इनका वन डे वर्क हो गया, वन डे वन डे। अब अगर मान लीजिए ए और बी दोनों मिलकर किसी काम को A plus B seven days में कर रहे हैं, तो इन दोनों का जो वन डे वर्क होगा ये भी तो क्या होगा, वन बाई सेवन होगा। दो बंदे मिलकर अगर किसी काम को सेवन डेज में कर रहे हैं तो उसका वन डे वर्क क्या होगा, वन बाई सेवन। तो इनका अगर ये काम फोर डेज में कर रहे हैं तो उन दोनों का वन डे वर्क, उन दोनों का वन डे वर्क कितना हो जाएगा, वन बाई फोर हो जाएगा। ये स्टेप समझ में आना बहुत ज़रूरी है, ज़्यादातर बच्चे इसको is equal to four कर देते हैं। ये वन डे वर्क, आ, ये हमारे पास है one day work of one woman one by x था, टू वुमेन का two by x, five man का five by y, that is equal to one by four हो गया। ठीक है, अब सिमिलरली दूसरे कंडीशन में क्या कहता है, थ्री बाई एक्स सेम इसी में हो जाएगा, प्लस का सिक्स बाई वाई कितने दिन में करे थे, थ्री डेज में, तो इनका वन डे वर्क कितना हो जाएगा, वन बाई थ्री। यहाँ से अब हमने पहले क्वेश्चंस की तरह सोल्व करना है। Let let one by x is equal to p and one by y is equal to हमने क्या मान लिया, क्यू मान लिया। तो ये मेरी इक्वेशन बन जाएगी टू पी प्लस का five q is equal to one by four, two p plus five q is equal to one by four, four से मल्टीप्लाई अगर मैं यहाँ पे कर दूँ तो मेरे पास बन जाएगा एट पी प्लस का twenty q is equal to one and this equation one मान लिया हमने। ठीक है, नेक्स्ट में हम क्या करते हैं, इसमें ये बन जाएगा थ्री पी प्लस का six q is equal to one by three, three से मल्टीप्लाई अगर मैं करता हूँ तो नाइन पी प्लस का eighteen q is equal to हमारा कितना हो गया one. This is my second equation. ठीक है, अब हम अगर यहाँ से फर्स्ट एंड सेकंड को इक्वेट भी कर दें, देखिए ये राइट हैंड साइड वन है, लेफ्ट हैंड साइड वन है, अगर मैं इन दोनों को इक्वेट कर देता हूँ तो पी और क्यू की वैल्यू इक्वेट हो सकती हैं। फ्रॉम फ्रॉम वन एंड टू हमारे पास एट पी प्लस का twenty q is equal to nine p that is equal to eighteen q के प्लस एटीन क्यू, क्योंकि राइट हैंड साइड इक्वल है तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल हो जाएंगी। सॉल्व करेंगे, यहाँ से p, यहाँ से कितना रह गया two q, means p is equal to किसके है, p is equal to two q के है। किसी में भी पुट कर दीजिए, putting in one, ये हमारे मेथड है अलग अलग निकालने के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं, एलिमिनेशन से भी कर सकते थे, इसको नाइन से इसको एट से मल्टीप्लाई करके तब भी निकाल सकते थे। यहाँ पे हमने इक्वेट कर दिया, पुटिंग इन वन, पी की जगह मैंने टू क्यू पुट कर दिया, eight into two Q plus का twenty Q and that is equal to one, eight two जा सिक्सटीन, सिक्सटीन क्यू प्लस का twenty Q that is equal to one, means thirty six Q is equal to one. Q की वैल्यू हमारे पास कितना हो गया, वन बाई थर्टी सिक्स हो गया। ठीक है, सो पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, P is equal to two into one upon thirty six means cancel होके वन बाई क्या हो गया, एटीन हो गया। बट हमने तो वन बाई एक्स माना था, so one by x, so P की वैल्यू हमारे पास one by x means P की वैल्यू हमारे पास कितनी है, वन बाई एटीन है, सो एक्स की वैल्यू हो जाएगी एटीन। और वन बाई वाई क्यू था, क्यू की वैल्यू वन अपॉन वाई है, that is one upon thirty six है, so y is equal to कितना हो गया, थर्टी सिक्स। एक्स और वाई की वैल्यू तो निकालनी थी, तो हमने क्या हो गया, time taken by time taken by one woman alone, x माना था, एक्स की वैल्यू कितनी होगी, एटीन डेज। सिंपल, ये तो हमारे पास वुमेन का आ गया। और time taken by one man alone that is how much, thirty six days. ये आपका फाइनल आंसर आ गया। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।